नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vijay Kumar Giri और मैं आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है suga classes for agriculture. दोस्तों, आज हम लोग introductory plant pathology का छठवें लेक्चर का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे, जिसमें मैं आप लोगों को classification ऑफ plant disease के बारे में बताऊंगा कि मतलब जो पौधों में बीमारियां लगती हैं उनका classification हम किस प्रकार से करेंगे, इसका अध्ययन हम लोग आज इस लेक्चर में करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्या है, पादप रोगों का वर्गीकरण मुख्यतः दो प्रकार से होता है। वो दो प्रकार से कौन-कौन से हैं दो प्रकार? एक तो है प्राप्ति स्थान अथवा घटना के अनुसार, कि मतलब कौन सा रोग कहाँ पे हो रहा है, किस जगह पे हो रहा है, उस प्लेस के आधार पर हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे कुछ रोग हैं जो केवल एक प्रॉपर जगह पे लगते हैं, कुछ रोग होते हैं जो पूरे देश में फैलते हैं, कुछ रोग होते हैं जो कभी-कभी आते हैं, कुछ रोग होते हैं जो हर साल लगते हैं। तो इसी प्रकार से कई प्रकार का उनका classification होता है। और प्रमुख रोग कारकों के अनुसार, जैसे कुछ संक्रामक रोग होते हैं, तो जो संक्रामक संक्रामक रोग होते हैं उनको किसी न किसी कारण, कोई कारक होता है उनको एक जगह से दूसरी जगह पर फैलाने वाला। और एक होता है असंक्रामक, मतलब नॉन इन्फेक्शियस डिजीज होती है जो एक से दूसरे में फैलती नहीं है। तो ये मुख्यतः दो प्रकार के कारक हैं, जिसमें से ये पहला जो है प्राप्ति स्थान के आधार पर, इसके आधार पर पौधे को कई भागों में बांटा गया है, जिसमें नंबर एक है एंडेमिक। एंडेमिक देखो ध्यान से पढ़ना, एंडेमिक, एपिडेमिक, स्पोरेडिक और पेंडेमिक, ये चार पांच प्रकार की होती हैं। इन्हीं के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो जिसमें पहला है एंडेमिक। जब कोई रोग एक विशेष देश अथवा किसी भूभाग में प्रायः निरंतर एक वर्ष से दूसरे वर्ष सामान्य से लेकर उग्र रूप में उपस्थित रहता है, तब इस क्षेत्र के लिए हम endemic disease के नाम से पुकारते हैं। देखो ये कह रहा है जैसे कोई डिजीज है, जैसे मान लो कि जो आलू है, आलू में नेमेटोड लग रहा है, तो आलू में नेमेटोड लगता है, यहाँ नहीं लगता है। आलू में नेमेटोड कहाँ लगता है? नीलगिरी हिल्स पे। जैसे आलू में झुलसा लगता है, तो झुलसा भी हर जगह नहीं लगता है, केवल कुछ जगह पे जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा गिर जाता है वहीं लगता है, और लगभग हर साल लगता है। तो किसी एक प्रॉपर छोटी सी जगह में लगेगा और हर साल लगेगा। तो इसको हम, इस प्रकार के डिजीज़ को हम क्या कहते हैं? Endemic disease. ये classification जो है बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत पेपर में पूछा भी जाता है, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से पढ़िएगा। फिर अगला है epidemic disease. इसमें क्या होता है, वह रोग जो सामान्यतः व्यापक और विनाशकारी रूप से एक बहुत बड़े क्षेत्रफल में पर कभी-कभी और ज़्यादा सॉरी, वह रोग जो सामान्यतया व्यापक एवं विनाशकारी रूप से एक बहुत बड़े क्षेत्र की फसल पर कभी-कभी अथवा सामयिक उत्पन्न होते हैं और फसलों को बहुत हानि पहुंचाते हैं। जो endemic disease था वो किसी एक क्षेत्र में हो रहे थे और कैसे हो रहे थे, निरंतर हो रहे थे। लेकिन जो ये epidemic disease होती है ये बहुत बड़े क्षेत्रफल में फैलती है, ठीक, और ये कभी-कभी फैलती है। ये एपिडेमिक जो होता है ये कभी-कभी फैलती है, ये हर बार नहीं आती है, दो तीन साल, पाँच साल, बीस साल, पच्चीस साल पे आती है। जैसे वो टिड्डियों का आक्रमण जो भारत में होता है, ऐसे पाँच साल, दस साल, बीस साल, ऐसे ऐसे कई साल पे होता है। तो इस प्रकार के डिजीज अगर कोई फैलेगी तो ये तो मैंने एग्जाम्पल दिया टिड्डियों का, टिड्डियों रोग नहीं हो तो इंसेक्ट है, लेकिन इसी प्रकार से कोई रोग अगर फैल रहा है तो उसको हम क्या कहेंगे, epidemic disease. अब देखो epidemic disease हो गया, अब फिर अगले प्रकार की कौन सी डिजीज है, अगली है sporadic disease. Sporadic disease क्या होती है, या वह रोग होते हैं जो बहुत अनिश्चित अथवा अनियमित अंतराल में यदा कदा तथा दूर दूर अनियमित स्थानों पर बहुत थोड़े उदाहरण के रूप में उत्पन्न होते हैं। sporadic disease जिसे पता चल रहा है, स्पोर यानी कि स्प्रेड होने वाला, स्पोरेडिक मतलब स्प्रेड होने वाले, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर जाने वाले। थोड़ा सा यहाँ पे हो गया, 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 ये पूरा मान लो एक कोई स्टेट है, उस स्टेट में थोड़ा सा यहाँ, थोड़ा सा यहाँ, थोड़ा सा यहाँ, थोड़ा सा यहाँ, इस प्रकार से जो होते हैं डिजीज उनको हम क्या कहते हैं, sporadic disease कहते हैं। अब अगला pandemic disease है। pandemic disease क्या होती है, जब कोई रोग किसी क्षेत्र में अवधिक अंतरालों पर प्रकट होता है और ये लगातार पूरे उपमहाद्वीप में या पूरे देश में या पूरा विश्व इससे ग्रसित हो जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, pandemic disease. ये डिजीज का सबसे उग्र रूप होता है। ये क्या होता है, ये पूरे कंट्री में कभी कभी फैल जाता है। जैसे मान लीजिए कोरोना जो फैल रहा, ये pandemic disease एक बन गई है, पूरे विश्व में फैल गया है, तो इसको हम क्या कहेंगे, pandemic disease. एक बार जल्दी से हम रिवीजन कर लेते हैं इसका। endemic disease किसी एक पर्टिकुलर जगह पे हर साल होता है, थोड़ी जगह पे होता है। और उसके बाद epidemic disease, ये डिजीज कई साल पे होता है और बड़े बड़े थोड़े बड़े बड़े क्षेत्रों में होता है, और जब होता है तो बहुत हानि पहुंचाता है। sporadic disease थोड़ी थोड़ी जगह पे कई जगह होता है, एक ही डिजीज इधर इतर बितर इतर बितर करके कई जगह पे होता है, थोड़ा सा यहाँ हो जाएगा, थोड़ा सा यहाँ हो जाएगा, थोड़ा सा यहाँ, थोड़ा सा यहाँ, इस प्रकार से हो, होगा, तो इसको क्या कहते हैं, sporadic disease. फिर अगला pandemic disease, ये थ्रू आउट द कंट्री होता है, all out country, all over the country होगा, ठीक है, पूरे विश्व में, कभी कभी तो एंटायर वर्ल्ड में फैल जाता है, कभी कभी पूरे इंटायर कंट्री में फैल जाता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, pandemic disease. इसी को हम महामारी भी कहते हैं, महामारी वाला रोग।
फिर अगला क्या है, प्रमुख रोग कारकों के अनुसार पादप रोगों का वर्गीकरण। जो प्रमुख प्रमुख रोग कारक हैं उनके अनुसार रोगों का हम वर्गीकरण करते हैं। इसमें कौन सा है, सबसे पहले तो इन्फेक्शियस डिजीज होता है, ठीक, संक्रामक अथवा जीवीय या मध्यजीवीय रोग, जिसमें हम जो बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, माइकोप्लाज्मा होते हैं, फंगस होते हैं, इनसे जो डिजीज लगती है हम इसमें रख के अध्ययन करते हैं। असंक्रामक रोग उसमें उसमें रखते हैं, जैसे मान लो आम का कोहली रोग एस ओ टू की वजह से हो रहा है, या जिंक, जिंक की कमी से धान में खैरा रोग हो रहा है, तो ये सब अनसंक्रामक रोग है, इसमें संक्रमण नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, ठीक। और एक एग्जांपल और ले सकते हो, जैसे फ्रूट में क्रैकिंग होती है तो वो भी एक प्रकार की बीमारी है, लेकिन कैसे, वो नॉन इन्फेक्शियस बीमारी है, वो डिसऑर्डर भी है, उसको हम डिसऑर्डर कहते हैं, मेन रूप से वो डिसऑर्डर है। लेकिन ये जो जिंक विंक की कमी से हो रहा है, धान में खैरा रोग लग रहा है, या बोरान की कमी हो रही है तो बटनिंग लग रहा है फूल गोभी में, तो इस प्रकार को हम क्या कहते हैं, असंक्रामक रोग कहते हैं। Thank you for the attending my class. If you like the video, do not forget to subscribe my channel Success with Smart Learning with Vijay Kumar Giri. Thank you all. मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो।